सुनना आज कुछ अलग बनाते हैं हाँ यार मैं भी तुझसे यही कहना चाहती थी चल कुछ अलग ट्राई करते हैं तो एक काम करें हलवा बनाएं क्या नहीं यार पूरी सबजी बनाते हैं बढ़ियांसी अरे पूरी वुरी छोड़ हलवा बनाते हैं अभी तो खाया था दो दिन पहले ही हलवा अब पूरी सबजी बनाते हैं पूरी सबजी और हलवे के चकर में दोनों बेहनों में बहस होने लगी पल्लवी हलवा बनाने को तयार नहीं थी और मानसी पूरी सबजी के लिए नहीं मान रही थी इसी बात को लेकर दोनों बेहने रसोई के अलग-अलग कोनों में मूँ फुला कर बैट गई फिर थोड़ी देर बाद अच्छा सुन अब गुस्सा छोड़ चल पहले हलवा बनाते हैं और फिर तू वादा कर कि पूरी सबजी भी बनवाएगी मेरे साथ हाँ पक्का पक्का बनवाओंगी पल्लवी और मानसी जुड़वा बहने थी देखने में बिलकुल एक जैसी दोनों आपस में खूब लड़ती थी पर एक दूसरे के बिना रह भी नहीं पाती थी हर बार जब भी उनका जगड़ा होता तो थोड़ी देर की नाराज़गी के बाद वो कुछ न कुछ करके बीच का रास्ता निकाल ही लेती थी उस दिन भी पल्लवी और मानसी ने ऐसा ही किया रसोई में हलवा भी बना और पूरी सबजी भी दरसल दोनों ही बेहनों को खाना बनाने का बहुत शौक था और दोनों वाकई बहुत अच्छा खाना बनाती थी ऐसे ही हसी खुशी वक्त बीत रहा था और फिर एक दिन सुनना मुझे तुछ से कुछ बात करनी है हाँ बोल यार वो न एक लड़का है मुझे बहुत पसंद है वो अच्छा अरे वाक अब नाम क्या है उसका नाम तो नहीं पता कभी बात नहीं हुई बस आखे मिलती है न वो कुछ कहता है और मेरी तो हिम्मत ही नहीं होती आगे से बात करने की हम चल दिखा मुझे कहा रहता है वो अरे जब मैं बाजार जाती हूँ न तब मिलता है मुझे वो रोस क्या बात कर रही है वैसे मुझे भी तुझे किसी से मिलाना है मुझे भी एक लड़का पसंद है और कमाल की बात तो यह है कि मेरी भी उससे कभी बाते हुई बस तेरी तरह नजरों-नजरों का प्यार है मेरा भी अच्छा तो तेरा वा लखा रहता है वहीं बाजार में कमाल है ना हम अगर ऐसा है तो अभी चल आज दोनों से मिली लेते हैं चल दोनों बेहने फॉरन बाजार पहुंची लेकिन उन दोनों जुड़वा बेहनों को साथ देखर वहां खड़ा एक लड़का बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ा उसके गिरते एक पलवी और मांसी दोनों उसकी तरफ भागी थोड़ी तेर बाद लड़के को होश आया तो लड़का बोला आप आप दो हो मतलब दोनों अलग अलग हो या मुझे कुछ हो गया है मतलब अरे हम दो ही हैं असल में हम जुड़वा बेहने हैं तो मैंने किसे प्यार मेरा मतलब है कि मैंने किसे देखा ये भगवान, ये तो गरबर हो गई, मुझे लगता था कि आप मुझसे प्यार करते हो और मुझे लगता रहा कि ये मुझसे प्यार करते हैं ये तो भारी कन्फूजन हो गया, देखो, मैं सच्चे दिल से कहता हूँ कि मुझे आप दोनों से प्यार है पल्लवी और मांसी दोनों ही कवी से प्यार करती थी और कवी भी अंजाने में दोनों से ही प्यार कर बैठा नतीजा ये हुआ कि कवी ने दोनों बेहनों से एक साथ शादी करने का फैसला किया और दोनों बेहने भी इस बात के लिए राजी हो गए लेकिन अब समस्या ये थी कि कवी की कम तनख्वा में घर का खर्च कैसे चले दरसल कवी अपनी मा के साथ एक छोटे से किराई के घर में रहता था काफी नानुकुर के बाद कवी ने अपनी मा कमला को अपनी शादी के लिए मना लिया और फिर शादी के बाद वैसे दो द्वार पर एक ही कलश रखा जाता है पर अब मेरी दो-दो बहुए हैं तो तुम दोनों के लिए अलग-अलग कलश रखा है मैंने आओ बहुओ ग्रिह प्रवेश करो जैसे पल्लवी और मांसी ने अपने पैर आगे बढ़ाए ठेक उसी वक्त उनका मकान मालिक वहाँ पहुचा और फिर सुन कमला ये सब नहीं चलेगा मकान देते वक्त बस दो लोगों के रहने की बात हुई थी हाँ पर लाला बेटे की शादी तो होगी न कभी हाँ होगी मगर दो-दो पत्निया भला कौन लेकर आता है मकान मालिक लाला बहुत ही खडूस आदमी था कवी और कमला ने उससे बहुत मिन्नतें की पर वो नहीं माना और इस सब में बिचारी पल्लवी और मांसी के घ्रे प्रवेश की रस्म भी पूरी ना हो सकी एक हफ़ते बाद चारों ने एक दूसरा मकान किराए पर लिया और फिर वो लाला कितना खडूस था उसने बहुत बुरा किया हमारे साथ हम क्या हूं कितनी देर से देख रही हूं तू कुछ बोली नहीं रही है अखिर चल क्या रहे तेरे मन में मुझे अपना मकान चाहिए जिसमें तू और मैं फिर से पूरे सम्मान के साथ ग्रिप रवेश कर सके हैं ये क्या बोल रही है अपना मकान अरे हलवा या पूरी सबजी थोड़े ही है जो मिलके बना लेंगे अरे वा क्या आइडिया दिये तूने अब तो हलवा और पूरी सबजी बना कर ही बने का अपना मकान और हम दोनों मिलकर बनाएंगे मांसी की बात पलवी को भी जज़ गई दोनों ने कवी और उसकी मा कमला को भी मना लिया अब कभी अपनी फैक्टरी में काम करता और उधर पलवी और मांसी ने मिलकर पूरी सबजी और हलवा बना कर बेचना शुरू कर दिया दोनों के हाथों का स्वाथ जल्दी लोगों की जुबान पर चड़ गया और उनके ग्राहक दिन दूने और रात चौगुने होने लगे फिर कुछ साल बाद आओ बहुओं तुम्हारा अपने घर में स्वागत है आओ ग्रेह प्रवेश करो दोनों बेहनों ने अपनी मेहनत से अपना मकान खड़ा किया और फिर पूरे सम्मान और खुशी के साथ दोनों का ग्रेह प्रवेश हुआ खुशी के आँसू सबकी आँखों में थे खास तोर पर कवी जिसे आज अपने फैसले पर बहुत गर्व हो रहा था मंचू और कंचन दोनों देवरानी चेठानी बन कर एक ही घर में आई थी मंचू देखने में कम सुन्दर थी जिबकि कंचन देखने में बहुत सुन्दर थी राज और विराज दोनों भाईयों की उम्र में एक दो साल का ही अंतर था इसलिए सुलेखा देवी का मन था कि वो दोनों बेटों की शादी एक के मंडब में करे इसी वज़े से मंजू और राज की शादी सगाई के छे महीने बाद तक रुकी रही जब कंचन की पढ़ाई पूरी हो गई तब उसने विराज को शादी के लिए हां कह दी आज मंजू और कंचन की सुहाग रात थी और इसी विशय पर घर में बात हो रही थी मा वो रुम की सजावट वाला भाया खाली कंचन भावी के कमरे की सजावट कर क्या है मंजू भावी के कमरे में कोई सजावट नहीं हुए क्या मैं क्या बोलूं, राज का मन ही नहीं है कमरे की सजावट करवाने का उसने फूल वाले को मना कर दिया, बोला कि मुझे नहीं सचवाना अच्छा लगेगा क्या मा, कंचन भाबी का कमरा सजा हुआ और मंजु भाबी का बिना सजा मुझे जो ठीक लगा, मैंने किया, मुझे मनजु शुरू से ही पसंद नहीं थी पर मा के कहने में आकर मैंने शादी के लिए हां की थी मनजु तेरे स्वर्गिये पापा के दोस्त की बेटी है तुम्हारे पापा ने अपने दोस्त को वचन दिया था कि मन्जू की शादी तुम्हारे साथ हो अब तुम्हारे पापा तो इस दुनिया में है नहीं तो उनकी आखरी इच्छा को पूरा करना तो तुम्हारा वर्द है ना और मन्जू स्वभाव की बहुत अच्छी है मैं तो उससे मिलती रहती थी, वो मिलनसार है मिलनसार है सुन्दर नहीं, मुझे सुन्दर बीवी चाहिए थी बाहर ओरी बहस अंदर कमरे में बैठी मंचु और कंचन के कानों तक जा रही थी कंचन धीरे धीरे हसने लगती है, ऐसा लग रहा था जैसे वो मंचु का मजाक उड़ा रही हो वैसे सुन्दर होने की कितने फायदे है, आज मैं आपसे छोटी होकर भी इस घर में आपसे जादा सम्मान पारी हूँ मुझे इस घर का सबसे आलिशान कमरा सुहाग रात के लिए मिले है, मेरे कमरे को बढ़ियां से बढ़ियां फूलों से सजाए गया है, आपका आपकी तरह ही बतसूरत होगा मेरी सुहाग रात तो बहुत बढ़िया होने वाली है पर आपकी तो बेरंग, इतना तो बताई जगती हो कोई बात नहीं कंचन, मुझे वैसे भी इन सब चीजों का इतना शौक नहीं है मैं तो हर आल में खुश हूँ, तुम खुश हो ये देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा तुम अपने इस रात को यादगार बनाना, वो तो बनेगी वैसे आपकी भी सुहाग रात यादगारी होगी, बिना किसी साज सज्जा वाली सुहाग रात कंचन की बाते सुनकर मंजू का मन तो थोड़ा खराब हुआ, पर उसने अपने मन को संभाला कुछ देर बाद ननत कोमल आ जाती है बड़ी भाबी, आपका कमरा उपर छत वाला है, आप चाहो तो कुछ देर वहां आराम कर लो वैसे राद को भी आपको उपर छत वाली कमरे में ही सोना है राद भर के ठके हो, चलो मैं आपको कमरा दिखा देती हूँ चोटी भाबी आप भी चलो, आपका कमरा तो आंगन वाला है, आप भी कुछ देर आराम कर लो कोमल अपने दोनों भाबियों को उनके कमरे दिखाती है, कंचन का कमरा बहुत सुन्दर लग रहा था बिलकुल आलिशान सा जावट की गई थी, जबकि मंजु का कमरा छट पर बना हुआ, थोड़ा पुराना छोटा सा था मंजु कुछ देर के लिए अपने कमरे में आराम करने चली गई, इधर कंचन भी अपने कमरे में आराम कर रही थी, शाम को अचाने बहुत तेज बारिश शुरू हो गए, इतनी बारिश की सड़कों पर पानी भर गया, अरे अरे आज तो इतनी तेज बारिश है जितनी पू जब बारिश आय थी और आज तो वही कमरा आपको सोने के लिए दिया जा रहा है। राज विराज तुम दोनों भी अपने अपने कमरे में जाकर सोजाओ, मैं और कोमल ताई जी के घर सोने जा रहे हैं। मन्जू राज से लिपट करोने लगती है। मन्जू का अचानक से लिपटना और डरना एक पल के लिए राज को आकरशित कर लेता है। फिर वो अपना ध्यान हटाता है। मन्जू डरते डरते वापस बेट पर लेटने तो आ जाती है पर उसे बहुत डर लग रहा था। मन्जू देखती है कि राज थोड़ी नीन ले चुका है तो वो चुप चाप उसके पास आकर उससे लिपट कर डरते डरते सो जाती है। पूरे कमरे में पानी भर चुका है, पीछे वाले दर्वाजे से पानी आ गया। कंचन और मुझे सोने में परिशानी हो रही है। हम कैसे सोएं। एक काम कर, कंचन के साथ उपर आजा। चलो कंचन, आज हमें उपर वाले कमरे में सोना पड़ेगा। क्या? विराज, आज हमारी सुहाग रात है और हमें एक साथ सोईगे। कंचन मजबूरी है, मैं एक साथ सोना पड़ेगा। यहां तो बहुत डर है। यह बारिश रुख जाए तो उसके बाद कल कमरे का पीछे का हिस्सा ठीक करवाएंगे। चलो, उपर कमरे में चलते हैं। और फिर विराज और कंचन उपर राज और मंजु के कमरे में आ जाते हैं। भाया, मैं और कंचन जमीन पर सो जाते हैं। नहीं नहीं विराज भाया, हम दोनों तो पहले ही जमीन पर सो रहे थे। हमें बिस्तर पर नीद नहीं आ रही थी, आप दोनों बेट पर सो जाओ, आप दोनों जमीन पर सो रहे थे, बेट पर क्यों नहीं, वो तुम मत पुछो वरना तुमें भी डर लगेगा, क्या बात है हमें भी तो पता चले, वो एक मोटा कॉक्रूच आ गया थे, इसलिए मैं ड गई थी, मुझे बेट पर सोने में डर लग रहा था, राज ने बोला कि मुझे डर ना लगे, तो हम दोनों ने जमीन पर ही बिस्तर बिचा लिए, क्या, कॉक्रूच, फिर तो मैं बेट पर नहीं सोने वाली, वो देखो कंचन, पुरा कॉक्रूच, वो खिडकी से बाहर जा रात विराज और कंचन बेट पर थे, और मंजू राज के साथ जमीन पर लेट जाती है, उस रात के कुछ पलों में ही मंजू ने राज के दिल में अपनी जगा बना ली थी, कही न कहीं राज के मन में मंजू के लिए प्यार आ ही गया था, मंजू की नादानी से भरी मीठी- अलग जगा बना लेती है, और उन दोनों का रिष्टा अच्छा हो जाता है, कहने को तो वो रात मंजू और कंचन की सुहाग राती थी, पर उस रात चारों में से कोई भी नहीं सोया, चारों आपस में बाते करते रहे, अपनी अपनी बाते बताते रहे, कंचन भी देख रह रिष्टे में भी वो रात एक मजबूत रिष्टे की चाप छोड़ गई, मंजू और कंचन के लिए वो सुहाग रात सचमुची यादगार बन गई